आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर the Himalayan study YouTube channel पर। और इस वीडियो में महत्वपूर्ण जानकारी है NVS रिक्रूटमेंट 2022 नवोदय विद्यालय समिति ने 1900 से ज़्यादा पदों पर निकाली भर्ती। कल है आवेदन की आखिरी तारीख। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में आप लोग शेयर कर दें ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। और जो लोग नए हों वह सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। तो देखिए, महत्वपूर्ण जानकारी है कि नवोदय विद्यालय समिति ने नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती निकाली थी। इस भर्ती के लिए कल यानी कि 10 फरवरी को आखिरी तारीख है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार जल्द से जल्द NVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें और इसी चैनल के माध्यम से NVS, KVS की जो भर्तियां निकलती हैं और उत्तर प्रदेश में जो भर्तियां निकलती हैं उन सभी के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां दी जाती हैं। तो इसके बाद हम देखेंगे इसी के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी है। तो आगे हम देखते हैं, इस भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया 12 जनवरी 2022 से शुरू हुई थी। रिक्त पदों की संख्या 1925 है और इस भर्ती के माध्यम से group A, group B, group C के पदों पर नियुक्तियां होंगी। यानी कि इसमें एक महीने से आपकी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चल रही थी, तो इसमें कल आपकी लास्ट डेट है। तो इच्छुक अभ्यर्थी इसमें जल्द से जल्द आवेदन कर दें और इस वीडियो को शेयर कर दें आपकी सभी को, ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए, इसमें दे रखा है कि असिस्टेंट कमिश्नर के लिए आवेदन करने के लिए शुल्क है पंद्रह सौ रुपये और महिला नर्सिंग स्टाफ के लिए बारह सौ रुपये, लैब अटेंडेंट यानी कि मेस हेल्पर और एमटीएस के लिए सात सौ पचास रुपये शुल्क निश्चित किया गया है और अन्य पदों के लिए एक हज़ार रुपये इसमें शुल्क बताया गया है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है हमारे इस चैनल के माध्यम से। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel और लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। धन्यवाद।